सुपर स्टार क्लासेस में स्वागत है आपका दोस्तों। आज हिस्ट्री के most important topic स्वामी विवेकानंद ji को डिस्कस करेंगे। यहाँ से एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो बनते हैं उनको डिस्कस करते हैं। आज की क्लास बहुत ही शानदार होने वाली है दोस्तों, इसलिए वीडियो को अंत तक अवश्य देखें। एग्जाम का मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न super TET, bank, SSC, PCS and other exam के लिए। रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब की गई दोस्तों? तो अट्ठारह सौ छियानवे सत्तानवे में। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की, कहाँ पर की दोस्तों? तो इन्होंने कलकत्ता, पश्चिमी बंगाल के बेलूर में, बेलूर के बारेनगर में रामकृष्ण मिशन की स्थापना की। स्वामी विवेकानंद के बचपन का क्या नाम था दोस्तों? तो नरेंद्र दत्त। क्या नाम था? नरेंद्र दत्त। इनके गुरु का नाम, स्वामी विवेकानंद के गुरु का क्या नाम था दोस्तों? तो रामकृष्ण परमहंस। स्वामी विवेकानंद के गुरु का क्या नाम था? तो रामकृष्ण परमहंस। खेतड़ी के राजा के सुझाव पर स्वामी विवेकानंद नाम पड़ा किसका? तो नरेंद्र दत्त का नाम क्या पड़ा? स्वामी विवेकानंद किसने कहा था? तो खेतड़ी के राजा ने। इनको एक और उपाधि दी गई दोस्तों, वो कौन सी उपाधि थी इनकी? तो इन्हें दक्षिणेश्वर संत कहा जाता है। तो स्वामी विवेकानंद को दक्षिणेश्वर संत भी कहा जाता है दोस्तों। सुभाष चंद्र बोस ने इन्हें आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न एग्जाम का, सुभाष चंद्र बोस ने आधुनिक राष्ट्रीय आंदोलन का आध्यात्मिक पिता कहा। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करते हैं। स्वामी विवेकानंद के द्वारा लिखी गई प्रमुख पत्रिकाएं जो एग्जाम में बार-बार पूछी जाती हैं। प्रबुद्ध भारत इनकी मोस्ट इंपॉर्टेंट पत्रिका है। किस भाषा में लिखी? तो अंग्रेजी भाषा में। किस भाषा में लिखी दोस्तों? अंग्रेजी भाषा में। एक और पत्रिका लिखी उद्बोधन, ये किस भाषा में पत्रिका लिखी? तो बांग्ला भाषा में। इन्होंने तीन ग्रंथ लिखे, राजयोग, कर्मयोग, वेदांत सोसाइटी। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, इनके तीन ग्रंथ कौन से थे? तो राजयोग, कर्मयोग, वेदांत सोसाइटी। स्वामी विवेकानंद ने हिंदू धर्म का सार मानव सेवा बताया। एक इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट विवेकानंद का एग्जाम में पूछा जाता है, हिंदू धर्म का सार मानव सेवा है, ये किसने कहा था? तो हिंदू धर्म का सार मानव सेवा ये कहा था विवेकानंद जी ने। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, आइए इससे पहले इनकी पत्रिकाएं एक बार डिस्कस कर लेते हैं। और प्रबुद्ध भारत किसने लिखी? तो स्वामी विवेकानंद ने। उद्बोधन किसने लिखी बंगला भाषा में? तो स्वामी विवेकानंद ने। इन्होंने तीन ग्रंथ कौन कौन से लिखे थे? राजयोग, कर्मयोग, वेदांत सोसाइटी। इन्होंने एक स्टेटमेंट दिया था, हिंदू धर्म का सार क्या है? मानव सेवा। क्या है? मानव सेवा। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को हम लोग डिस्कस करते हैं।
स्वामी विवेकानंद युवाओं के पथ प्रदर्शक माने जाते हैं, क्योंकि आज का युवा स्वामी विवेकानंद से कहीं ना कहीं प्रेरित है। इन्होंने बहुत कम समय में अपने जीवन के उन मूल्यों को प्राप्त किया जो किसी असाधारण व्यक्ति को प्राप्त नहीं होते हैं। यहाँ से एग्जाम में एक और मोस्ट इम्पोर्टेंट बनता है दोस्तों, इन्होंने एक सम्मेलन में भाग लिया था जो एग्जाम का मोस्ट फेवरेट प्रश्न है। super TET, पिछली super TET में एग्जाम में प्रश्न पूछा भी गया था। शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन जो हुआ था वो कहाँ हुआ था? तो अमेरिका में। इन्होंने हिस्सा लिया था अठारह सौ तिरानवे में। कब लिया था? अठारह सौ तिरानवे में। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों, सिस्टर निवेदिता किनकी शिष्या थीं? तो आंसर होगा स्वामी विवेकानंद की। इनका दूसरा नाम क्या था? Margaret Noble. आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न को डिस्कस करते हैं। अठारह सौ छियानवे में इन्होंने न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना की। एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है वेदांत सोसाइटी की स्थापना न्यूयॉर्क में किसने की थी? तो आपका आंसर हो जाएगा स्वामी विवेकानंद जी ने। 19वीं शताब्दी के नव हिंदू जागरण का संस्थापक किसे कहा जाता है दोस्तों? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, नव हिंदू जागरण का संस्थापक किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा विवेकानंद जी को। उनतालीस वर्ष की अवस्था में इनकी मृत्यु हो गई और इन्होंने उनतालीस वर्ष के कम आयु में पूरी दुनिया में एक अमिट छाप छोड़ी और इस कम समय में इन्होंने पूरे दुनिया के युवाओं को जिस ढंग से प्रेरित किया अपने स्टेटमेंट की सहायता से, अपने विवेक की सहायता से, तो वो काफ़ी मूल्यवान है और आने वाली पीढ़ी के लिए एक बहुत बड़ा स्रोत है। इंपॉर्टेंट प्रश्नों को एक बार और डिस्कस करते हैं। दक्षिणेश्वर संत किसे कहा जाता है? तो आपका आंसर हो जाएगा दोस्तों स्वामी विवेकानंद जी को। किसको कहा जाता है? स्वामी विवेकानंद जी को। शिकागो विश्व धर्म सम्मेलन की स्थापना कब की? तो अठारह सौ तिरानवे। कहाँ पर? तो अमेरिका में। सिस्टर निवेदिता किसकी शिष्या थी? तो आंसर होगा स्वामी विवेकानंद जी की। अठारह सौ छियानवे में न्यूयॉर्क में वेदांत सोसाइटी की स्थापना किसने की थी? तो आपके स्वामी विवेकानंद ने। आइए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को, इनकी प्रमुख पत्रिकाएं कौन-कौन सी थी दोस्तों? प्रबुद्ध भारत, उद्बोधन और तीन ग्रंथ कौन लिखे? राजयोग, कर्मयोग, वेदांत सोसाइटी। और इनका एक अच्छा स्टेटमेंट एग्जाम में पूछा जाता है, हिंदू धर्म का सार क्या है? मानव सेवा को बताइए। तो जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न थे हमने डिस्कस किए। तो आइए नेक्स्ट टॉपिक में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार सभी दोस्तों को, और हमारे साथ जुड़े रहिए। एक से एक अच्छे टॉपिक को हम आने वाले सीरीज़ में ज़रूर डिस्कस करेंगे।